नमस्कार मेरे दोस्तों, ओम नमः शिवाय। siddhi consultancy में आप सभी का बहुत बहुत अभिनंदन है और स्वागत है। दोस्तों, हमेशा की तरह ही मैं आज बहुत रेयर आपके लिए चीज़ लेकर आया हूँ। एक ऐसा शालिग्राम आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ जो कि आप लोगों ने कभी नहीं देखा होगा, ना ही सुना होगा। ये शालिग्राम बहुत ही ज़्यादा चमत्कारी, अलौकिक और ताकतमयी है। ऐसे शालिग्राम की रचना करना बहुत ही कठिन होता है और प्राचीन जो गोंड जो लोग होते हैं वही इसकी रचना करते हैं तंत्र में धन की प्राप्ति के लिए। इसको धन प्राप्ति यंत्र भी कहा जाता है, जो कि शालिग्राम पूर्णतः नेचुरल है। आप देख सकते हैं, इसका साउंड आप सुन सकते हैं कि ये पूरा ठोस है। ये शालिग्राम बहुत ही चमत्कारी है। ये लक्ष्मी नारायण शालिग्राम है। आप देख सकते हैं कि लक्ष्मी नारायण चक्र जो होता है इसमें वो है और अष्टदल के कमला चक्र है, मतलब कमल चक्र है। ऐसे शालिग्राम बहुत ही दुर्लभ होते हैं, ऐसे शालिग्राम बहुत रेयर होते हैं। ये शालिग्राम पूर्णतः जो नेपाल होता है वहाँ से गणित करके इसको मंगाए जाते हैं। मतलब ये वहीं की कलाकृति है और वहीं के आदिवासी लोग इसको बनाते हैं नेचुरल पद्धति से। इनका इस्तेमाल तंत्रा में होता है, भगवान विष्णु की साधना में होता है और ऐसे जो शालिग्राम होते हैं वो बहुत ही विचित्र होते हैं, बहुत ही ताकतमय होते हैं। इसका आप साइज़ दे सकते हैं कि इसका साइज़ भी काफ़ी अच्छा है, पूरा एक मुट्ठी के आसपास इसका साइज़ आता है और इसका वजन भी लगभग 250 ग्राम के आसपास है, जो कि शालिग्राम कम से कम 100 ग्राम के ऊपर रखना चाहिए। इन शालिग्रामों का तंत्रा में, लाल किताब में वर्णन होता है कि इनका कैसे इस्तेमाल करके धन की प्राप्ति की जाती है और धन की जो गोपनीय साधनाएं होती हैं इसके लिए इसका सिद्धिकरण और पूजाकरण किया जाता है। यदि इसी तरह से आप अपने घर में इसको सिद्धि करवा के स्थापित करते हैं, आपके घर के मंदिर में निरंतर ही इसकी चंदन लगा के पूजा करते हैं या सिंदूर लगा के आप इसकी पूजा करते हैं, रोज़ यदि इसको घी का दीपक दिखाते हैं तो चमत्कारी रूप से आपके घर में धन की वृद्धि होती है और धन की कमी आपके जीवन में कभी भी आपको देखने नहीं मिलेगी। दोस्तों, ये नेपाली शालिग्राम है। आप देख सकते हैं शालिग्राम का साइज़, शालिग्राम बहुत ही शानदार है। ये ऐसे जो जॉइंट शालिग्राम होते हैं इसमें ऐसी कलाकृतियाँ बनाई जाती हैं। आप देख सकते हैं कि कलाकृति कितनी ही दुर्लभ है, कितनी ही सुंदर है।
इसको नारायण लक्ष्मी चित्रा कहा जाता है और नारायण लक्ष्मी इसको शालिग्राम कहा जाएगा। ऐसे शालिग्राम बहुत रेयर होते हैं तंत्रा पूजा में और धन की आकस्मिकता के लिए इसको घर में रखा जाता है। इसको घर में रखने से धन की कमी हो कभी भी नहीं होती है। धन आश्चर्यजनक रूप से घर में बढ़ता है और ऐसे शालिग्राम दुर्लभ होते हैं। इसका वजन भी काफ़ी अच्छा है। आप इसका वजन आप सुन सकते हैं कि पूरी तरह से ठोस और असली शालिग्राम है, जिसका वजन लगभग 250 ग्राम के आसपास है। दोस्तों, एक और दुर्लभ मैं आपको चीज़ बताता हूँ। ये श्री यंत्रा अष्टदल के कमल के साथ बनाया गया है शालिग्राम पर। ये शालिग्राम भी बहुत ही दुर्लभ होता है। ये शालिग्राम भी नेपाली है और नेपाल से ही इसको कलाकृति करके इसको मंगाया है। ऐसे शालिग्रामों की जो रचना होती है, ये हज़ारों साल पुरानी रचना होती है। हज़ारों साल पहले इन पे अनुष्ठान किए जाते थे, इनकी सिद्धिकरण किए जाते थे, इनकी पूजा की जाती थी, क्योंकि इनकी इस तरह के चित्रों की पूजा करने से, कलाकृति की पूजा करने से धन की कमी दूर होती थी। और गोपनीय ये तरीका होता है जो राजा महाराजा अपने पुराने समय से ही इसका इस्तेमाल करके जीवन से हर प्रकार की समस्या को ख़त्म करते हैं। ये भी बहुत ही शानदार श्री यंत्रा, श्री श्री यंत्रा, महालक्ष्मी यंत्रा इसको कहा जाता है। और ऐसा श्री यंत्रा बहुत ही दुर्लभ होता है जो कि इस तरह से बनाया जाता है। ये बहुत ही अलौकिक चीज़ है, विचित्र चीज़ है। ऐसी कलाकृतियाँ जीवन में बहुत ही मुश्किल से देखने मिलती हैं और उसी जिस जिस तरह की जितनी सुंदर ये चीज़ होती है उसी उससे सुंदर इसका लाभ होता है, क्योंकि ये बहुत ही तीव्र तरह से कार्य करते हैं धन को खींचने के लिए और धन आपके घर में टिकाए रखने के लिए। ऐसे यंत्रों की पूजा हजारों साल पहले से की जाती है। पुराने प्राचीन मंदिर में या लक्ष्मी मंदिर में या पद्मी मंत्र में जो मंदिर होते हैं वहाँ पे आप इनको देख सकते हैं कि ऐसे यंत्रों की शिला, जो काली शिला होती है, इस शालिग्राम को काली शिला कहा जाता है। इस शिला में ही ऐसे चित्र गणित किए जाते हैं। जब ये चित्र गणित होते हैं तो इनका बहुत ही ज़्यादा महत्व होता है धन की प्राप्ति में, सुख समृद्धि में, घर की आय की वृद्धि में। आश्चर्यजनक रूप से इसके आपको बहुत अच्छे परिणाम देखने मिलते हैं। इसलिए शालिग्राम को अपने घर में स्थापित किया जाता है। ये शालिग्राम जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये आपको पूरे दुनिया में कहीं भी देखने नहीं मिलेंगे। ये बहुत ही प्राचीन और नेपाली असली शालिग्राम है जो कि असली कालीगरी कारीगरी का यंत्र इसमें बनाए गए हैं। इन यंत्रों का बहुत महत्व होता है इन यंत्रों की पूजा करने से।
दोस्तों, साधारण शालिग्राम भी घर में रखने से बहुत ही तेज़ी से सकारात्मक ऊर्जा आती है, नकारात्मक ऊर्जा का नाश होता है, हर प्रकार की सुख समृद्धि और सुख सुविधाएं आपके घर में बढ़ती हैं। लेकिन इस तरह के शालिग्राम घर में रखने से आपका जीवन बहुत ही लग्जरी, धनवान और सुख सुविधा युक्त हो सकता है। ऐसे यंत्र आपको घर में स्थापित करना चाहिए जो कि विष्णु भगवान की प्राण प्रतिष्ठित करके पूज पूर्ण पंचा उपचार पूजा करके इसको तैयार किया जाता है। इसका अभिषेक और सिद्धिकरण किया जाता है। जब सिद्धिकरण किया जाता है तब इसको घर में रखने से जीवन में बहुत ही अच्छे आपको लाभ देखने मिलते हैं। शालिग्राम अर्थात श्री नारायण, श्री नारायण जी को जब श्राप दिया था देवता ने, तब काली शिला में वो लोग बदल गए थे। भगवान विष्णु जब श्राप मुक्त हुए तब शालिग्राम की रचना की गई। सागर मंथन में भी शालिग्राम का वर्णन बहुत अच्छी तरह से माना जाता है। जो नेपाली शालिग्राम होते हैं वो पूरी दुनिया में फेमस होते हैं, जहाँ तक कि हर वर्ल्ड में, इजिप्शियन में, इंडो यूरोपियन तंत्र में और इंडियन तंत्र में इसका प्रयोग किया जाता है धन प्राप्ति के लिए। और बहुत ही अच्छा ये ऐसी एक वस्तु होती है जो घर में रखने से ही बहुत ही अच्छे आपको जीवन में लाभ देखने मिलते हैं और सभी प्रकार के कष्टों से आपका निवारण होता है। दोस्तों, ऐसे शालिग्राम आपको अपने जीवन में हमेशा स्थापित करे रखना चाहिए, घर के मंदिर में या प्रतिष्ठान में। ऐसे यंत्र घर में रखने से सभी प्रकार के कष्टों से मुक्ति मिलती है। आप देख सकते हैं कि बहुत ही सुंदर, बहुत ही शानदार कलाकृति के ये शालिग्राम हैं जो कि आपको बहुत ही कम देखने मिलेंगे। आप देख सकते हैं कि इनकी जो कलाकृतियां हैं ये बहुत ही सुंदर है, नेचुरल है और बहुत ज़्यादा रेयर है। हर शालिग्राम अपने आप से बहुत अलग है। ये अष्टदल कमल का श्री यंत्रा है, ये भी श्री यंत्रा है जो कि अष्टपंचम दल का श्री यंत्रा है। ये माँ लक्ष्मी नारायण चक्रा है, ये भी लक्ष्मी नारायण चक्रा है। ये दोनों ही बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण, गोपनीय और अपने आप में महाशक्तिशाली शक्तियों को समेटे हुए हैं। दोस्तों, संसार में ऐसी चीज़ें बहुत कम देखने मिलती हैं क्योंकि ऐसी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा विलुप्त हो गई है। हमारा जो टीम होती है, जो हम लोग होते हैं, पूरी दुनिया में रिसर्च करते हैं इन सभी चीज़ों के ऊपर और शोध करते हैं। जब शोध पूरे होते हैं तंत्रा में तब ऐसी चीज़ें मिलती हैं और इन शोधों, इन चीज़ों पे बहुत भारी जो मंत्रा होते हैं, ऐसे मंत्रा का जाप किया जाता है और उन मंत्रों से इन चीज़ों को एनर्जेटिक किया जाता है। जब ये चीज़ एनर्जेटिक होती है तब जीवन में बहुत अच्छे परिणाम आप लोगों को देखने मिल सकते हैं।
दोस्तों, ऐसे शालिग्राम प्राप्त करने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, जो कि बहुत ही कम मात्रा में हमारे पास ऐसे शालिग्राम हैं जो कि बहुत ही सुंदर, बहुत ही ज़्यादा चमत्कारी और जीवन में अच्छे लाभ प्रदान करने वाले ये शालिग्राम माने जाते हैं। ये narayan श्री यंत्र है, narayan shaligram है जो कि जीवन में बहुत अच्छे आपको धन के लाभ दे सकता है। दोस्तों, जिस घर में दरिद्रता होती है, घर में धन नहीं है या आपके घर में धन बहुत है, सुख सुविधाएं हैं, लेकिन जीवन में शांति नहीं है, बीमारियां हैं, घर में एकाग्रता नहीं है, घर के सदस्य एकजुट होकर नहीं रहते, तो ऐसे शालिग्राम का आप लोगों को अपने घर में स्थापना करना चाहिए। एक चांदी की प्लेट में यदि करते हैं तो बहुत ही अच्छे आपको जीवन में लाभ देखने मिल सकते हैं, क्योंकि ऐसे शालिग्राम दुर्लभ होते हैं और ऐसे शालिग्रामों की रचना पुराने समय से ही केवल और केवल narayan की सिद्धि के लिए किया जाता है, मतलब धन की सिद्धि के लिए किया जाता है। दोस्तों, इसका वर्णन लाल किताब में, गरुड़ पुराण में आप इसका चित्र भी देख सकते हैं। यदि आपके पास पुराने समय की कोई गरुड़ पुराण है तो आप उसका अध्याय 107 में देख सकते हैं, जो कि इसमें बताया गया है कि ऐसे शालिग्राम का चित्र आपको दिया गया है कि ऐसे शालिग्राम को आपको कैसे इस्तेमाल करना है और ऐसे शालिग्राम आपके जीवन में किस कार्य आ सकते हैं। दोस्तों, गरुड़ पुराण के साथ साथ श्रीमद् भगवत गीता में भी इसका वर्णन किया गया है। श्री भगवत गीता के अलावा भी बहुत सारे ऐसे पुराण हैं, बहुत सारे वेद हैं जिनमें ऐसी शिलाओं का इस्तेमाल बताया गया है और ऐसी शिलाओं के लाभ दिए गए हैं कि ऐसी शिलाओं के क्या लाभ होते हैं, कैसे इनसे जीवन में सिद्धिकरण करके narayan की प्राप्ति कर सकते हैं। दोस्तों, विष्णु भगवान का अवतार माना जाता है, माँ लक्ष्मी देवी का निवास इस शालिग्राम में माना जाता है। जिस घर में ऐसे शालिग्राम होते हैं उस घर में सुख समृद्धि और धन का कभी भी खत्म नहीं होता है। उस घर में निरंतर ही धन की वृद्धि होती है और हर प्रकार के कष्टों से ऐसा परिवार मुक्त रहता है। दोस्तों, ऐसे विचित्र शालिग्राम आप हम लोगों से प्राप्त कर सकते हैं। हमारे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए और इसको अपने नाम पे अभिमंत्रित करके आप हमसे ऐसे ये, ये शालिग्राम प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद मेरे दोस्तों।